नमस्कार, मैं हूं Mohit Kamal Shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। आज के विशेष एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं लौंग की। कई लोग इसे Clove बुलाते हैं। ये लौंग जो आप अपनी रसोई में इस्तेमाल करते हैं, जो आपके अपने खाने में सुगंध बढ़ाता है, इसमें आपकी जिंदगी को महकाने की भी ताकत है। लौंग जहां एक तरफ आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छी और लाभकारी सिद्ध होती है, वहीं आपके बिगड़े काम भी बना सकती है। तो बिना देरी किए बात करते हैं आज के उपाय की। ज्योतिष विद्या के अनुसार लौंग से कई प्रकार के टोटके किए जाते हैं। छोटी और सामान्य दिखने वाली लौंग भोजन में प्रयोग की जाए तो हमारे शरीर को स्वस्थ रखती है। इसके साथ ही इसके ऐसे उपाय हैं जिससे घर में उपस्थित किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हुई, नकारात्मक शक्ति हुई, वो दूर हो सकती है और साथ ही साथ में पॉजिटिव एनर्जी जो होती है उसे भी बढ़ाया जा सकता है, उसे welcome किया जा सकता है अपने घर में। लौंग के ये उपाय आपके जीवन और भाग्य को बदलने में सहायता करते हैं। यहाँ पे सहायता को अंडरलाइन कर लीजिएगा। हम कई बार मेहनत करते हैं लेकिन उसके बाद भी मेहनत का फल नहीं मिलता, इसलिए कई लोग टोटकों को अपनाते हैं। जो टोटके हैं ये थोड़ा खराब शब्द लगता है, लोग इसे सोचते हैं तांत्रिक टोटके। ये तांत्रिक टोटके नहीं है, ये है छोटे सरल उपाय जो आप खुद अपने घर में कर सकते हैं। आज laung ke upay बताने जा रहा हूं कि किस तरह लौंग आपको धन की प्राप्ति करवा सकता है और आपका काम बना सकता है। तो सबसे पहला उपाय, अगर आप मेहनत पूरी करते हैं, पूरे मन से अपना काम करते हैं, पर उसके बाद में भी धन की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो उसके लिए एक नींबू लीजिए, उसके ऊपर चार लौंग लगा लीजिए और ओम श्री हनुमते नमः ये मंत्र का जाप कीजिए। इस जाप को इक्कीस बार करके ये जो नींबू है इसको अपने पास में रख लीजिए, चाहे पॉलिथीन में लपेट के अपने बैग में डालिए या तो फिर अखबार में लपेट के अपनी जेब में। हर मंगलवार से मंगलवार इसको आप बदल सकते हैं। इसके बाद में अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। यदि आपका ध्यान किसी काम में नहीं लगता है और हमेशा आप व्यथित रहते हैं, डिप्रेस्ड रहते हैं, तो एक कपूर लीजिए, एक फूल वाला लौंग जलाकर दो दिन तक या तो फिर तीन दिन तक, जैसा आपके साथ में पॉसिबल हो सकता है, जितना पॉसिबल कर सकते हैं उतना तक इसको खाते रहें। यानी कि जो फूल है, लौंग का जो फूल हुआ, कपूर से जलाकर उसे खाना है। इससे आपका मन भी शांत रहेगा और साथ ही काम में आपका मन भी लगेगा, आपका फोकस आपके काम में ज़्यादा अच्छे से बढ़ेगा। अब बात करते हैं दूसरे उपाय की। लौंग के सात से आठ दाने ले लीजिए, उसे घर के किसी कोने में दिए में रखकर जला दीजिए। इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि पाँच ग्राम हींग लें, उसके साथ में पाँच ग्राम कपूर लें और साथ में ही पाँच ग्राम काली मिर्च लें। अब इसे मिला करके इसका मिक्सचर बना लीजिए, ठीक है। फिर इसकी राई के बराबर गोलियां बना लीजिए। जितनी भी गोलियां बनती है उतना ठीक है, इसमें कोई क्वांटिटी स्पेसिफाई आपको नहीं कर रहा हूं। अब जो गोलियां बनी है उसे दो भागों में डिवाइड कर लीजिए, बराबर बांट लीजिए और फिर इसे सुबह और शाम अपने घर में इसे जलाएं। ये प्रयोग तीन दिन तक करेंगे तो आप देखेंगे घर में जो नेगेटिव एनर्जी है वो कैसे खत्म हो जाती है, वापस सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, घर में हंसी खुशी बढ़ेगी। अब बात करते हैं दूसरे उपाय की। घर से किसी ज़रूरी काम के लिए अगर आप बाहर जाते हैं, या मान लीजिए राहु काल है, राहु काल में बहुत ही अर्जेंट काम है और आपको बाहर जाना है, या तो फिर रिश्ते के लिए आप बाहर जा रहे हैं, तो दरवाजे पर लौंग रखिएगा और फिर उस लौंग पर पैर रखकर घर से बाहर कदम रखिएगा। बस यहाँ पे बात यह ध्यान रखनी है कि एक बार जो आप घर से बाहर निकले हैं तो वापस मुड़ करके नहीं आना है। यहाँ पे इसका मतलब यह है जैसे हम सुबह हमारे काम के लिए निकले हैं, लौंग के ऊपर अपना पैर रख के निकले, उसके बाद में वापस घूम करके घर में नहीं घुसेंगे और ना ही वापस से किसी काम के लिए घर के अंदर घुस जाएंगे। एक बार बाहर निकले हैं तो वो काम पूरा करके फिर आएंगे। इसके बाद में अब बात करते हैं दूसरे उपाय की। ये उपाय नेगेटिव एनर्जी को नष्ट करने के लिए। पांच लौंग लीजिए और तीन बड़ी इलायची लीजिए, उसको कपूर के साथ में लेकर किसी पात्र में शनिवार के दिन जला दीजिए। अब जो अग्नि उससे उत्पन्न होती है उसे घर में दिखाएं। इससे घर की जो नेगेटिव एनर्जी है वो नष्ट हो जाती है और पॉजिटिव एनर्जी जो है वो बढ़ती है। पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता है घर में। कपूर को जलाने पर जो खुशबू आती है, जो खुशबू आपका पूरा घर महकेगा, उससे हवा में मौजूद जो जीवाणु हैं, विषाणु हैं, वो भी नष्ट हो जाते हैं। तो इससे बीमारी फैलने की आशंका जो है वो भी नष्ट हो जाती है। अब अगर आप बहुत मेहनत करते हैं और फिर भी आपको उसके अनुसार फल की प्राप्ति नहीं होती, या फिर हर समय आर्थिक परेशानी आपको घेरे रहती है, तो मंगलवार को हनुमान जी के सामने एक लौंग का जोड़ा, यानी कि दो एक साथ में लौंग जो होती है उसे लेके तेल का दीपक प्रज्वलित करें। साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ भी करें। उसके बाद में उनके समक्ष प्रार्थना करें। कार्य क्षेत्र में मन लगाकर मेहनत करें, आपकी जो भी परेशानी है वो शत प्रतिशत दूर हो जाएगी। अब बात करते हैं दूसरे उपाय की। अगर आपका धन कहीं अटका हुआ है, किसी को आपने उधार दिया है, वो वापस नहीं आ रहा है, वो व्यक्ति बार-बार आपको टरका देता है, बार-बार बहाने मारता है, आपको आपका पैसा ही वापस नहीं मिल पा रहा है, तो उसे वापस पाने के लिए लौंग का ये छोटा सा उपाय कीजिएगा। पूर्णिमा को या अमावस्या की रात को कपूर और 21 लौंग से मां लक्ष्मी का ध्यान करते हुए हवन कीजिए।
मां लक्ष्मी के सामने पूर्ण विश्वास के साथ आप प्रार्थना कीजिए। अवश्य जो आपका अटका धन है, जो आपने किसी को उधार दिया था, वो वापस लौट करके अपना रास्ता आप तक ढूंढ ही लेगा। अब अगर आप कोई कार्य करते हैं, काम करते हैं, बिजनेस करते हैं और वो बनते बनते रह जाता है, तो शनिवार के दिन तेल का दीपक जलाइएगा, उसमें दो जोड़े लौंग के डाल दीजिएगा। इस दीपक को घर के अंधेरे कोने में रखना है। याद रखिएगा, अंधेरा कोना ऐसा हो जहां पे दिन हो या रात हो, अंधेरा ही रहता है। अब वहां पे इससे प्रकाश हो जाएगा और जो नेगेटिव एनर्जी है जो घर में कोने करके बैठ जाती है वो नष्ट होगी। ये उपाय नियमित रूप से हर शनिवार को आपको करना है और इससे आपके बिगड़ते हुए काम अपने आप बनते चले जाएंगे। घर में शुभ कार्य आपके होने लगेंगे। साथ ही कोई व्यक्ति अगर बीमार था, बहुत समय से किसी बीमारी से ग्रस्त था, तो वो भी स्वस्थ हो जाएगा। अब दूसरा उपाय, प्रतिदिन मां लक्ष्मी की पूजा करते हैं और पूजा करते समय माता लक्ष्मी हर दिन गुलाब के फूल और एक जोड़ा लौंग ये माता लक्ष्मी को आपको अर्पित करना है। कम से कम ये उपाय हर शुक्रवार के दिन तो आपको करना ही करना है। अब इससे होगा क्या, तो घर में बरकत आएगी, इससे घर में जो धन है वो बढ़ेगा और मां लक्ष्मी की कृपा आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। अब जो आपको उपाय बताने जा रहा हूं ये खास करके शुक्रवार के दिन करने के लिए है। जैसे कि हम जानते हैं नेगेटिव एनर्जी को घर में आने से रोकना है, पर पॉजिटिव एनर्जी जो घर के अंदर है उसे भी तो बढ़ाना है। तो लाल कपड़े में हर शुक्रवार के दिन पांच कौड़ियां लीजिए, पांच कौड़ियां जो कि लक्ष्मी मां को प्रिय है, और पांच लौंग रखकर इसे बांध लीजिए। इस पोटली को जहां पे आप रुपए रखते हैं, जहां आपकी तिजोरी है, कैश बॉक्स है, या तो फिर महिलाएं अपने घर में जहां पे भी अपना धन रखती हैं वहां पे इसे रख दीजिए। ऐसी मान्यता है कि इस उपाय को करने से धन की बरकत आपके घर में दिन दुगनी और रात चौगनी होती है। आशा करता हूं आपको ये जो उपाय बता रहा हूं इनसे आपको फायदा मिलेगा। जो आप समस्या देख रहे हैं वो खत्म होगी। मैं यहां किसी जादू या चमत्कार का बखान नहीं कर रहा हूं, ये बात ध्यान रखिएगा। कर्म करना सबसे ज्यादा आवश्यक है। ये उपाय आपकी मदद करेंगे, ये जरूर आपको मन से अपने मानना है, ये विश्वास रखना है, क्योंकि अगर सिर्फ मेहनत करने से भाग्य चमक जाता तो घोड़ों की जगह गधे रेस में दौड़ते, उनके ऊपर रुपए लगाए जाते। भाग्य और कर्म दोनों का साथ होना बहुत ज्यादा जरूरी है, तभी आपकी मनचाही मनोकामना आपकी पूर्ण हो सकती है। आप अपना प्यार और साथ हमारे साथ में इस चैनल के साथ में बनाए रखिएगा। हमेशा की तरह प्रार्थना करता हूं कि आप और आपका परिवार सुखी रहे, संपन्न रहे और घर में बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करता रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।